चिराग पासवान ने पहले नरेंद्र मोदी का आशीर्वाद लिया, फिर चाचा के पैर छुए और चाचा ने गले लगाकर चिराग को आशीर्वाद दिया। ये तस्वीर देखकर आप भी खुश हो गए होंगे। सोशल मीडिया पर यह तस्वीर खूब शेयर हो रही है, खूब साझा किया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि चिराग पासवान की अब जीत हो गई है। कयास ये लगाया जा रहा है कि हाजीपुर सीट से चिराग पासवान खड़े होंगे, चाचा ने आशीर्वाद दे दिया है और नरेंद्र मोदी ने पीठ थपथपा दिया है। जो कोई नहीं कर सका वो काम जेपी नड्डा और अमित शाह ने कर दिखाया। चाचा भतीजे को एक कर दिया और अब सब लोग कह रहा है कि फिर से पार्टी एक होने वाली है और अब फिर से चाचा भतीजे जब एक होंगे तो हाजीपुर से चिराग पासवान चुनाव लड़ेंगे। इस तरह के कयास क्यों लगाए जा रहे हैं, क्यों इस तरह की बातें की जा रही है, तमाम विषयों पर बात करेंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि सब लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं कि चिराग पासवान हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। चाचा पशुपति पारस ने आशीर्वाद दे दिया है। कल की मीटिंग की तस्वीर जब सोशल मीडिया पर आई, सभी लोग खुश हो गए। पहली तस्वीर ये आती है कि नरेंद्र मोदी चिराग पासवान को पीछे से खींचकर गले लगाते हैं। उसके बाद सभी चिराग के जो फैन हैं वो खुश हो जाते हैं। सोशल मीडिया पर ये तस्वीर साझा करते हैं और लिखते हैं कि फिर से राम के हनुमान हो गए, यानी राम जो है या नरेंद्र मोदी और चिराग पासवान उनके हनुमान जो कि बिछड़ गए थे फिर से एक हो गए। और उसके बाद यहीं पर नरेंद्र मोदी इशारा करते हैं और चिराग पासवान दो कदम पीछे होकर अपने चाचा पशुपति पारस का भी पैर छूते हैं। पशुपति पारस उन्हें गले लगाकर आशीर्वाद देते हैं और ये तस्वीर सोशल मीडिया पर साझा करके लिख, लिखी जाती है कि अब हाजीपुर से चिराग पासवान चुनाव लड़ेंगे और उनकी जीत सुनिश्चित है क्योंकि चाचा ने भी आशीर्वाद दे दिया। कुछ दिन पहले पशुपति पारस हाजीपुर गए थे और वहां पर जब मीडिया वालों ने उनसे कहा कि चिराग पासवान कह रहे हैं कि हम हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे, तो पशुपति पारस गुस्सा हो गए थे, आग बबूला होते हुए बोले थे कि कौन है चिराग, मैं नहीं जानता हूं, और उनसे जाकर कह दो कि अगर उसके अंदर काबिलियत होती तो बड़े भाई साहब उसको विरासत देते, ना कि मुझे। और अब जिस विरासत पर चिराग पासवान का अधिकार था, जिस विरासत को रामविलास पासवान ने बहुत मेहनत से बनाया था, जिस विरासत पर पशुपति पारस ने अपना हक जमाया था, उस विरासत को अमित शाह ने चिराग पासवान के जो है हवाले कर दिया है। नरेंद्र मोदी अमित शाह और जेपी नड्डा ने एक ऐसा प्लान बनाया कि पशुपति पारस से विरासत रामविलास पासवान का जो विरासत था वो छीनकर चिराग पासवान को दे दिया गया है। और अब कयास ये लगाया जा रहा है कि हाजीपुर और समस्तीपुर ये दोनों सीट चिराग पासवान के पाले में आ जाएगा, क्योंकि चिराग पासवान इन्हीं शर्तों के साथ NDA में शामिल हुए हैं कि ये दो सीट किसी तरीके से मेरे पाले में हो, एक हाजीपुर जहां से चाचा सांसद हैं और दूसरा समस्तीपुर जहां से भाई सांसद है, ये दोनों सीट मेरे पास रहेगा तभी हम NDA में आएंगे। और उसके बाद NDA में चिराग पासवान शामिल होते हैं, तब अब ये कहा जा रहा है कि दोनों सीट चिराग पासवान के पास आ गया है और अब चिराग पासवान की जीत हो गई है। चिराग पासवान लगातार अकेले चल रहे थे और ये कह भी रहे थे कि जब जरूरत पड़ेगी नरेंद्र मोदी को तब हमको वो बुला लेंगे, और वैसा ही हुआ। नरेंद्र मोदी को जैसे ही लगा कि अब चिराग की जरूरत है तो वो तुरंत बुलाकर उनके साथ बैठक कर रहे हैं। और उस समय की तस्वीर जब सबसे नरेंद्र मोदी हाथ मिला रहे थे और उनकी नजर जैसे ही चिराग पासवान पर गई, पीछे से खींचकर उन्हें गले लगाया और कहा कि अब तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। और फिर चिराग पासवान अब कह रहे हैं कि 24 के साथ साथ 25 की भी लड़ाई अब तेजी से होगी। अब देखने वाली बात यह है कि क्या चिराग पासवान की जीत हो जाएगी, क्या चाचा ने आशीर्वाद दे दिया है, हाजीपुर सीट पशुपति पारस छोड़ देंगे, क्योंकि खबर ये थी कि पशुपति पारस इस बार चाहते हैं कि हाजीपुर सीट मेरे बेटे को दे दिया जाए और मेरा बेटा वहां से सांसद बन जाए। लेकिन अब चिराग पासवान ने दावा कर दिया है और चिराग पासवान वहां से चुनाव भी लड़ने वाले हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।